जो लोग बार बार दस्त की समस्या से परेशान हैं, उनकी आंतनियां कमजोर होगी हैं, ठीक डंग से पाचन नहीं करती, तो उन लोगों को कहना चाहूंगा कि आप परेशान मत होई हैं, पिस्ता पांस से साथ गिरी हैं, आप रोजाना सुबह खाली पेट और साम को खाना खा पित्त की समस्या दूर हो जाएगी, जिन लोगों के चेहरे पे, शरीर पे, हाथों पे, पैरों पे सूजन की समस्या तंग करती हैं, उन लोगों को कहना चाहूंगा कि आप पिस्ता पांस से दस गिरी सुबह खाली पेट साम को खाना खाने से पहले इस्तमाल करेंगे, तो आ आपकी दूर हो जाएगी और आप पूरन रूप से ठीक हो जाएगे, जिन लोगों को सीथ पित रोग तंग करता है, जिसे हम अर्टी केरिया बोलते हैं, पित्ती उचलना बोलते हैं, इसमें इसका तेल लगाने में फायदे मंद है और खाने में फायदे मंद है, जब सीथ पित से परेशान रोग जब तक एलर्जी की गोली नहीं खाते तब तक उनका जो पित उचलना बंद नहीं होता और वो बहुत परेशान होते हैं तो उन लोगों को कहना चाहूंगा पहले लगाने में कैसे इस्तमाल करना है वो बतायता हूं पिस्ते की गिरी का तेल निकलवा के रख लें उस तेल को रात को सोते समय आप जहां जहां पित उचलता है या कई लोगों को पूरे शरीर में पित उचलता है कई लोगों को चेहरे पे सूजन आ जाती है और चेहरे पे पित उचलता है या किसी एक अंग में या सभी अंगों म तो एक जगा पर लगा के रात को सो जाएं, ऐसा कुछ समय करने से पीत उचलना दूर हो जाएगा, ये तो लगाने का तरीका हो गया, अब उनको खाने में कैसे इस्तमाल करना है, पांस से दस गिरी, सुबे खाली पेट, रोजाना खाली पेट खाना शुरू कर दें, एक दिन म होती है, तो तीसरी सुरू हो जाते है, परेशान होते हैं, दवाईयां खा खा के परेशान हो, अरे अब तो मैं दवाई नहीं खाता, बहुत परेशान हो गया हूँ, अब परेशान होगी, तो उन लोगों को कहना चाहूंगा, कि आपके सरीर में इम्यून सिस्टम कमजोर हो पूरी तरह से उसमें गरबड़ी दूर हो जाएगी तो आप इसका इस्तमाल करके पूरन रूप से अपने रोग परतिरोधक शमता परनाली को ठीक कर सकते हैं और बार बार अपने आपको बिमार होने से बचा सकते हैं जो लोग तोचा रोग से परेशान है खारिस खुजली त जगा पर आप तेल को लगाएं और सो जाएं सुवे नहाने में गुनगुने पानी से नाएं वो अपने आप धुल जाएगा अब इसके बाद पिस्ता पांस से दस गिरी सुबे खाली पेट रोग जाना एक दिन में एक बार खाना सुरू कर दें तो बहुत जल्द आपके त जोचा से संबंदित बीमारियों को दूर कर देता है चक्कर से जो लोग परेशान हैं जिनको जड़ा सा उठते हैं बैठते तो चक्कर आने लग जाते हैं चाहे सर्वाइकल के कारण हो चाहे अन्य कारण से दिमाग में नसों में खून के साथ ऑक्सीजन नहीं पहुचता य तीन मुंद नाक में तेल डाले और खीचे तीन मुंद इसमें डालके खीचे उस तेल को थोड़ा सा माथे और सिर्पे मालिस भी करें ये तो हो गया इसका नस्यकरम और मालिस करने में अब पिस्ता की पांस से दस गिरिया सुबे और शाम को खाना खाने के एक गंटे बाद का दूद गुनगुना करके उसके साथ इस्तमाल करने से चक्कर की समस्या से छुटकारा मिल जाएगा और चक्कर क्या होता है ये हमेशा के लिए भूल जाएंगे जो लोगों अपनी यादा शक्ती बढ़ाना चाते हैं कि कहीं भी कुछ रखते हैं तो रखके भूल जाते है कहां रखा कहां रखा कहां धूंडते रहते हैं या क्या चीज ऐसे अरे यार मैं बात भूल गया था भूल गई थी तो उन लोगों को कहना चाहूंगा कि पिस्ता की गिरी खाने से दिमाग की नसों को ताकत भी मिलती है और दिमाग से जब ताकत मिलेगी तो यादा शक्ती तो अपने आप बढ़ जाएगे, कितना भी याद करेंगे, वो हमेशा याद रहेगा, कभी भूलेंगे नहीं। पिस्ता पांस से दस गिरी, गाय के गुनगुने दूद के साथ, आप इसका इस्तमाल सुबे शाम खाना खाने के एक गंटे बाद करें, इसे यादा शक्ती बहुत बढ़ जाती है। तो आपको गहरी अच्छी नींद आएगी, और दिमाग में संतुलित मातरा में केमिकल बनेंगे, जिसे रसायन कहते हैं, जिससे आपकी नसों को ताकत भी मिलेगी, सिकुडाहर्ट खुश्की भी दूर हो जाएगी, और जो आप नींद की गोली खाते हैं, उससे भी आपको ताकत भी मिलेगी, और दिल से संबंदित विकार भी दूर करने में आपकी बहुत जादा मदद करेगा, जिन लोगों की बड़ी आत ठीक डंग से खाने का पाचन नहीं करती, या उनमें सूजन है, या जखम है, किसी परकार से परेशानी है, उनको उत्पन हो रही है, और व परेशानी में घबराण बेचैनी, हाथ पैर में सूना पन तंग कर रहे है, लक्षन के कारने में आपकी बड़ी आत में ताकत मिलेगी, उसका संक्रमन दूर हो जाएगा, अगर उसमें सूजन है, जखम है, तो वो भी भरने में आपकी बहुत जादा मदद करेगा, उसको ठ परेशानी में घबराण बेचैनी, हाथ पैर में सूना पन तंग कर रहे है, लक्षन के कारण, लक्षन जो देखे जा रहे हैं उनके अंदर यही देखे जा रहे हैं, कि उनके सरीर में सूना पन तंग करता है, घबराण बेचैनी तंग करती है, और कमजोरी बहुत जादा त क्योंकि दिमाग से नाडियों में कहीं भी आपके खून जमाना नहीं होगा उन्में किसी परकार का कोलेस्ट्रोल भी हमेशाश ही क्रैब क्योंकि खराब कोलेस्ट्रोल से पीडित लोग बहुत है ऐसे जो गोली कहाते तो कोलेस्टरोल ठीक रहता है गोली छोड़ देते हैं तो उनका फिर से कोलेस्टरोल बढ़ जाता है तो उन लोगों को कहना चाहूंगा कि आपके लिए बहुत फायदे मन्द है इसका इस्तमाल करके लाब उठा सकते हैं जो लोग कैंसर से पीडित हैं उन लोगों के लिए भी 5- से दसगिरी सुबे खाली पेट खाना बहुत फायदे मन्द है एक दिन में एक बार इसका इसका इस्तमाल करें इक कैंसर की कोशिकाओं को नश्ट करने में आपकी बहुत ज्यादा मदद करेगा जिन लोगों का जी मिचलाता रहता है थोड़ा भी कुछ खाते हैं तो एकदम की शाम को रोजाना दिन में तीन वार इसका इस्तमाल करें और चबा चबा के खाएं इससे आपकी पेट की पाचन सकती बढ़ जाएगी और जी मिचलाने की समस्या दूर हो जाएगी जिन लोगों के बाल जड़ते हैं बालों की ग्रोथ नहीं हो पाती है उन लोगों को कहना चाऊंगा या बाल समय से पहले सफेद हो रहे हैं उन लोगों के लिए पांच से दस दाने पिस्ता के खाने बहुत फायदेमंद है और पिस्ते का तेल निकलवा के भी रख लीजिए हफते में तीन बार बालों की जड़ों में पिस्ते का तेल लगाएं और आदे घंटे बा जिसे हम लिपोमा कहते हैं या रसोली भी कह जाते हैं या शरीर के अंधुरूनी अंगों में जगा जगा गांठे हो जाती है चाए लिवर हो चाए गुर्दे हो चाए मैलाओं में बच्चेदानी में हो क्योंकि इसमें विटामीन E और अन्य पोशक्ता तो पाए जाते हैं जो सरीर की गाठों को melt करने में आपकी बहुत ज़्यादा मदद करेंगे और गाठों को दूर करने में बहुत अच्छे भी सावित होता है ये पिस्ते का इस्तमाल करना, तो पांस से दसगिरी सुबे, पांस से दसगिरी शाम को खाना खाने के आदे गंटे बाद इस्तमाल करने से शरीर में अंदरूनी या बाहरी तोर पे गाठों के शिक्याद दूर हो जाती है, जिन लोगों का शरीर का वजन बढ़ा हुआ है और मोटापा होने के कारणों उस अपना काम ठीक डंग से नहीं कर पाते हैं, उनको तरा-तरा बिमारियां तंग करती है, उन लोगों को कहना चाहूंगा कि खाली पेट गुन-गुना पानी पीले, उपर से 10 ताने आप पिस्त जाएगा और सरी में कमजोरी भी नहीं होईगी, जो लोग कब्ज से परेशान रहते हैं, तरा-तरा की गोली, कैपसूल या सिरप, पिते तब जाके कब्ज से छुटकारा मिलता है, वो भी दिन में 3-4 बार जाना पड़ता है, तब जाके उनका पेट पूरी तरह से साफ होता है, उन लोगों को कहना चाहूंगा, इसमें फाइबर पाया जाता है, जो आंतों को ताकत देता है, और मल को सही समय पे अपनी जगा पे पुचाता है, इसलिए पिस्ते की 5-10 गिरी सुबे, 5-10 गिरी शाम को खाना खाने की एक गंटे बाद गाय का दूद गुन-गुना करक तो कब्ज की शिकायत हमेशा के लिए दूर हो जाएगी, और थोड़ा सा घूमना फिरना शुरू करते हैं, तो हमेशा के लिए आपको कब्ज से आपको छुटकारा मिल जाएगा, पिस्ते के मैंने आपको इतने सारे फायदे बताये तो कुछ नुकसान है वो भी बतायता इसका जो रोज से जादा मातरा में इस्तमाल मत करें क्योंकि अती हर चीज की नुकसान दायक होती है, इसको तेल में तलके, घी में तलके मत खाएं, ये भारी हो जाता है, पेट की पाचन सक्ती को खराब करता है, रात के समय इसका इसका इस्तमाल मत करें क्योंकि ये नींद को खुतम करता है हां साम को आप इसका इस्तमाल सोने से एक तीन घंटे पहले इसका इस्तमाल करके लाब उठा सकते हैं और आज के लिए इतना ही अगली वीडियो में कुछ और लेके मिलता हूं धन्यवाद